Recently 1st November को ही Shanghai Corporation Organization की virtual meeting में S.J. शंकर जी ने चाइना के Belt and Road Initiative पर कुछ बयान दिये S.J. शंकर जी ने इंडिया की long standing position को re-trade करते हुए इस project को join करने से उन्होंने मना कर दिया दोस्तो B.R.I. का वो पार्ट जो चाइना को Arabian Sea से connect करता है उसे चाइना पाकिस्तान economic corridor या फिर CPAC कहते हैं CPAC गिलगित बलतिस्तान रीजन से होकर गुजरता है ये इंडिया का वो रीजन है जिसे पाकिस्तान ने illegally occupy कर रखा है और ये चाइना के काशकार को पाकिस्तान के गौादर पोर्ट से connect करता है तो दोस्तो कमेंट करके हमें जरूर बताएं कि क्या इंडिया को ऐसे connectivity project को support करना चाहिए जो उसकी sovereignty और integrity को effect करता हो